हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम टॉपिक पढ़ेंगे Hydrocephalus. तो टॉपिक शुरू करने से पहले मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि अगर आप मेरी वीडियोस देखते हो और आपको अच्छी भी लगती है तो भैया यार एक लाइक ज़रूर कर दिया करो। इससे क्या होता है कि एक तो कॉन्फिडेंस मिलता है और मन में ये लगता है कि भाई स्टूडेंट सपोर्ट करते हैं, हम भी मेहनत आपके लिए ही कर रहे हैं, अच्छा कंटेंट लाने की कोशिश करते हैं, तो भाई आप भी लाइक कर दिया करो ताकि हमें भी लगे कि यार चलो स्टूडेंट का सपोर्ट है। एनीवेज, ये सभी आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप लाइक करें या ना करें। चलिए अब टॉपिक शुरू करते हैं। तो भाई जो Hydrocephalus की कंडीशन है ये एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है पीडियाट्रिक में एग्ज़ाम के लिहाज से। तो इसको शुरू करने से पहले अपन बात कर लेते हैं CSF के बारे में, यानी कि cerebro spinal fluid. Cerebro spinal fluid से ये कंडीशन लिंक है और इसी के प्रॉब्लम की वजह से कंडीशन एराइज होती है। तो भाई CSF आपने एनाटॉमी में पढ़ा होगा, सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड कहाँ पाया जाता है? हमारे नर्वस सिस्टम में पाया जाता है, ठीक है। कौन सी सेल्स इनको बनाती है? तो कोरोइड, कोरोइड प्लेक्सस जो होता है इसकी सेल्स इसको बनाती है वेंट्रिकल्स के अंदर। CSF के नॉर्मल वैल्यू की बात करें तो इसका नॉर्मल वॉल्यूम होता है 90 टू 200 ml के अराउंड जो पाया जाता है हमारे ब्रेन स्पाइनल कॉर्ड के जो सब एरेक्नॉइड स्पेस है उसमें, और जो वेंट्रिकल्स है ब्रेन के उसमें। और जो है पर हावर में जो है 20 ml जो है बनता है हमारे CSF पर हावर के हिसाब से। तो अगर 24 घंटे की बात करें तो 400 से 600 ml के अराउंड जो है CSF जो है एक दिन में हमारे ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड में बनता है, ठीक है। तो ये तो बात हो गई नॉर्मल CSF के वॉल्यूम की। नेक्स्ट वन अब यहाँ पे बात करें इसके फंक्शन की, तो जो CSF होता है ये हमारे नर्वस सिस्टम के जो टिश्यू है, ब्रेन के टिश्यू है, स्पाइनल कॉर्ड के टिश्यू है, उनको ये जो है नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, लाइक प्रोटीन, ग्लूकोज वगैरह प्रोवाइड करता है। इसके अलावा जो है वेस्ट को रिमूव करने में हेल्प करता है और तीसरा प्रोटेक्शन का काम करता है, ठीक है। तो ये बात हो गई CSF के फंक्शंस की। अब थर्ड थिंग यहाँ पे आती है भाई CSF का सर्कुलेशन की, ठीक है। तो अब अपन जो CSF का सर्कुलेशन है उसको डायग्राम के थ्रू यहाँ पे समझेंगे। तो आप यहाँ डायग्राम देख रहे हैं, ये ब्रेन का डायग्राम है। तो यहाँ पे जो CSF बनता है, CSF बनता है भाई यहाँ पे वेंट्रिकल्स के अंदर, वेंट्रिकल्स में जो कोरोइड प्लेक्सस पाया जाता है उसमें जो है CSF बनता है। ये CSF यहाँ से लेटरल वेंट्रिकल से थर्ड वेंट्रिकल में, थर्ड वेंट्रिकल से फोर्थ वेंट्रिकल में आता है फोरामेंस के थ्रू। देन फोर्थ वेंट्रिकल से जो है ये सब एरेक्नॉइड स्पेस में एंटर होता है। सब एरेक्नॉइड स्पेस से जो है ये पूरे ब्रेन में जो है सर्कुलेट होता है, ठीक है, ब्रेन में सर्कुलेट होता है। दूसरा जो स्पाइनल कॉर्ड में स्पाइनल केनाल पाई जाती है उसके अंदर ये सर्कुलेट होता है। सर्कुलेट होकर ये जो ब्रेन के टिश्यूज़ है, स्पाइनल कॉर्ड के टिश्यूज़ है, उनको न्यूट्रिशन वगैरह प्रोवाइड करता है, ठीक है। अब यहाँ पे ये सर्कुलेट होने के बाद में लास्ट में जो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो स्ट्रक्चर्स देख रहे हैं इनको बोलते हैं एरेक्नोइड विलाई। ये एरेक्नोइड विलाई क्या करती है, जो CSF सर्कुलेट होके आ रहा है उस CSF को एब्जॉर्ब करती है। क्या करती है? एब्जॉर्ब करती है। एब्जॉर्ब करने के बाद में ये CSF एरेक्नोइड विलाई से सुपीरियर सेजाइटल साइनस में चला जाता है और इस साइनस के थ्रू जो भी CSF आता है वो ब्लड में चला जाता है, ठीक है, वीनस ब्लड में, ठीक है। तो ये पूरा जो है CSF का सर्कुलेशन होता है, ठीक है। अब बात आती है कि भाई Hydrocephalus क्या होता है। तो Hydrocephalus ऐसी ऐसी कंडीशन होती है जिसमें नर्वस सिस्टम में, ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड में CSF का जो वॉल्यूम है वो नॉर्मल से ज़्यादा हो जाता है, हाई अमाउंट हो जाता है, नॉर्मल वॉल्यूम से ज़्यादा हो जाता है, जिस कंडीशन को अपन बोलते हैं Hydrocephalus, ठीक है। Hydrocephalus क्या होता है कि भाई CSF का जो वॉल्यूम है वो नॉर्मल से ज़्यादा लेवल में बढ़ जाता है ब्रेन में, स्पाइनल कॉर्ड में या नर्वस सिस्टम में, जिस कंडीशन को अपन बोलते हैं Hydrocephalus. अब जो Hydrocephalus होता है ये दो मेन रीजंस की वजह से होता है, ठीक है। क्यों होता है? दो मेन रीजंस या दो कंडीशंस की वजह से हो सकता है कि भाई जो CSF Circulation हो रहा है, ठीक है, तो या तो यहाँ पे जो CSF का सर्कुलेशन है जो वो ब्लॉक हो जाए, यानी कि CSF का सर्कुलेशन जो होता है वेंट्रिकल से सब एरेक्नोइड स्पेस से वो ब्लॉक हो जाए तो भाई ब्रेन में CSF का लेवल बढ़ जाएगा। या फिर CSF का जो Absorption होता है, जैसा मैंने आपको बताया एरेक्नोइड विलाई CSF को एब्जॉर्ब करती है, तो अगर उसका Absorption बंद हो जाए तो उस कंडीशन में भी ब्रेन में CSF का लेवल बढ़ जाएगा। तो इन दोनों रीजंस की वजह से भाई CSF का लेवल बढ़ेगा और उस कंडीशन को अपन बोलेंगे Hydrocephalus. या तो सर्कुलेशन ब्लॉक हो जाए या Absorption ब्लॉक हो जाए। तो आई थिंक यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब अपन बात कर लेते हैं भाई इसके इंट्रोडक्शन एंड डेफिनेशन की। तो भाई Hydrocephalus जो टर्म है या जो शब्द है ये जो है ग्रीक शब्दों से लिया गया है, जिसमें हाइड्रो का मतलब तो होता है वाटर और सिफेलस का मतलब होता है हेड, ठीक है। तो ये एक ऐसी कंडीशन अपन बोल सकते हैं जिसके अंदर ब्रेन के अंदर एक्सेसिव अमाउंट में CSF का या फ्लूइड का एक्यूमुलेशन हो जाता है, ठीक है। Hydrocephalus एक ऐसी कंडीशन है जिसमें एक्सेसिव अमाउंट में CSF का एक्यूमुलेशन ब्रेन में हो जाता है, जिस कंडीशन को अपन बोलते हैं Hydrocephalus. Hydrocephalus को पहले Water in the Brain भी बोला जाता था, यानी ब्रेन के अंदर पानी भर जाना, ये इसको पहले बोला जाता था, ठीक है। अब बात करते हैं अपन इसकी डेफिनेशन की। तो भाई जो Hydrocephalus होता है ये एक एबनॉर्मल कंडीशन होती है जिसके अंदर CSF का एक्यूमुलेशन हो जाता है हाई अमाउंट में, कहाँ पे? वेंट्रिकल्स के अंदर और केविटीज़ के अंदर। अब जो यहाँ पे CSF लेवल बढ़ता है ब्रेन के अंदर, उस वजह से क्या रिजल्ट देखने को मिलेगा? तो भाई यहाँ पे एक तो जो ICP है, यानी कि जो इंट्राक्रेनियल प्रेशर है, स्कल के अंदर जो प्रेशर रहता है आईसीपी इंट्राक्रेनियल प्रेशर, वो बढ़ जाएगा, आईसीपी बढ़ जाएगा। दूसरा CSF का वॉल्यूम ज़्यादा होने की वजह से जो हेड का साइज है वो इंक्रीज़ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दो कंडीशन एराइज होगी CSF का वॉल्यूम बढ़ने की वजह से, एक तो आईसीपी का लेवल बढ़ जाएगा यानी इंट्राक्रेनियल प्रेशर बढ़ जाएगा, दूसरा जो हेड है पर्सन का जो हेड है उसका साइज भी इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। अब बात करती है कि भाई Hydrocephalus किस में देखने को मिलता है, तो भाई ये मोस्टली बच्चों में देखने को मिलता है और ये एडल्ट्स में भी देखने को मिल सकता है। साठ साल से ज़्यादा के जो लोग होते हैं उनमें भी ये देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ तक बात हो गई इंट्रोडक्शन एंड डेफिनेशन की। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं अपन इसकी Causes की। तो जैसा आपको मैंने बताया कि भाई यहाँ पे CSF का वॉल्यूम बढ़ने के पीछे मेनली दो रीजंस हो सकते हैं, या तो CSF का फ्लो ब्लॉक हो जाए यानी CSF का Circulation ब्लॉक हो जाए, दूसरा या CSF का जो Absorption है वो ब्लॉक हो जाए, ठीक है। इसके अलावा एक तीसरा रीज़न भी यहाँ पे आ सकता है कि भाई जो ब्रेन है वो CSF का फॉर्मेशन ज़्यादा अमाउंट में करने लग जाए, यानी CSF ज़्यादा मात्रा में बनने लग जाए तो भी भाई Hydrocephalus हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे तीन मेन रीज़न सब आ गए हैं, एक तो है कि CSF का जो Circulation है वो ब्लॉक हो जाए, CSF का Absorption ब्लॉक हो जाए, या भाई CSF का फॉर्मेशन जो ब्रेन है वो ज़्यादा करने लग जाए। तो इन तीनों कंडीशन में जो है CSF का वॉल्यूम जो है ब्रेन में बढ़ सकता है। अब बात आती है कि भाई ये तीनों रीज़न या तीनों कंडीशन क्यों एराइज होती है, तो भाई ये तीनों कंडीशन कुछ सरकमस्टांसेस होती है, कुछ कंडीशंस होती है जिसमें ये रीजंस या प्रॉब्लम्स एराइज होती है। तो इन सरकमस्टांसेस को भाई दो तरह की कैटेगरी में बांटा गया है। पहली तो कैटेगरी है Congenital Causes और दूसरी कैटेगरी है Acquired Causes, ठीक है। तो जो भी ये भाई तीन मेन रीजंस होते हैं या प्रॉब्लम एराइज होती है, ये दो सरकमस्टांसेस की वजह से होती है, या तो Congenital Causes की वजह से या Acquired Causes की वजह से। तो सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं कि भाई Congenital Causes कौन कौन सी होती है जो Hydrocephalus कॉज करती है। तो कंजेनाइटल का मतलब आप सभी को पता है कि भाई जन्मजात यानी जन्म की वजह, जन्म के टाइम या बर्थ के टाइम कोई भी प्रॉब्लम प्रेजेंट होना, ठीक है। तो अगर किसी फीमेल में इंट्रा यूट्राइन इन्फेक्शन होता है, ठीक है, किसी फीमेल के यूट्रस में इन्फेक्शन हो रखा है, लाइक रूबेला इन्फेक्शन है या टॉक्सोप्लाज्मोसिस इन्फेक्शन है, और अगर वो फीमेल प्रेग्नेंट है तो क्या होगा, डिलीवरी के टाइम उसका बच्चा जो होगा यूट्रस में से जब पास आउट होगा तो यूट्रस में पास आउट होने की वजह टाइम जो इन्फेक्शन है बच्चे के कांटेक्ट में आएगा, बच्चे के कांटेक्ट में आएगा तो बच्चे की बॉडी में एंटर कर जाएगा, ठीक है। और वो इंट्रा यूट्राइन इन्फेक्शन, ये जो रूबेला टॉक्सोप्लाज्मोसिस वाले जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे, ये क्या करेंगे, बच्चे के ब्रेन में इन्फेक्शन कॉज कर देंगे, जिसकी वजह से जो है बच्चे में Hydrocephalus हो सकता है। सेकंड वन यहाँ पे कॉज हो सकती है कंजेनाइटल ब्रेन ट्यूमर, यानी बच्चे में जन्म के टाइम अगर ब्रेन ट्यूमर प्रेजेंट है तो वो ब्रेन ट्यूमर क्या करेगा भाई, सर्कुलेशन को ब्लॉक कर देगा, और सर्कुलेशन ब्लॉक होगा तो Hydrocephalus एराइज होगा। थर्ड वन यहाँ पे आता है इंट्राक्रेनियल हेमरेज। बच्चा जब डिलीवरी के टाइम मान लो ज़्यादा प्रेशर लग गया या कोई किसी तरह की इंजरी हो गई बच्चे में हेड में, तो उस वजह से अगर ब्रेन में ब्लीडिंग होने लग जाए तो वो ब्लीडिंग की वजह से भी भाई CSF का सर्कुलेशन ब्लॉक हो सकता है और Hydrocephalus की कंडीशन एराइज हो सकती है। और नेक्स्ट वन आता है congenital malformation in arachnoid villi. जैसा मैंने आपको बताया एरेक्नॉइड विलाई क्या करती है, CSF का Absorption करती है। तो भाई अगर CSF का Absorption नहीं हो पा रहा है तो उस वजह से भी Hydrocephalus हो सकता है। ठीक है, तो ये फर्स्ट वन बात हो गई Congenital Causes की जो भाई Hydrocephalus कॉज कर सकती है। सेकंड वन Causes यहाँ पे आती है Acquired Causes. तो यहाँ पे Acquired Causes वो होती है जो बर्थ के बाद में एराइज हो रही है, यानी बच्चे का जन्म हो चुका है और जन्म के बाद में जो कंडीशन एराइज हो रही है उनको बोलेंगे Acquired Causes. इसमें पहला आता है इन्फ्लामेशन या इन्फेक्शन। भाई अगर बच्चे के ब्रेन में बर्थ के बाद में किसी तरह का इन्फेक्शन हो गया, लाइक मेनिंजाइटिस हो गया, यानी मेनिंजेज में इन्फेक्शन हो गया, इन्फ्लामेशन हो गया, तो उस वजह से क्या होगा, तो आप सभी को पता है भाई मेनिंजेज में जो मेनिंजेज हमारी लेयर्स होती है, ड्यूरा मैटर, एरेक्नॉइड मैटर और पाया मैटर। ठीक है, तो एरेक्नॉइड मैटर के बीच में पाया जाता है सब एरेक्नॉइड स्पेस, जिसमें पाया जाता है CSF। तो अगर भाई यहाँ पे इन्फ्लामेशन रहेगा मेनिंजेज में तो सब एरेक्नॉइड स्पेस ब्लॉक हो जाएगा स्वेलिंग की वजह से, तो वहाँ पे क्या होगा भाई, CSF का सर्कुलेशन ब्लॉक हो जाएगा। CSF का सर्कुलेशन ब्लॉक होगा तो भाई Hydrocephalus की कंडीशन एराइज होगी। नेक्स्ट वन यहाँ पे अगर इंजरी हो जाए ब्रेन में किसी के बच्चे के तो उस वजह से भी एराइज हो सकता है। नेक्स्ट वन यहाँ पे अगर नियोप्लाज्म की कंडीशन एराइज हो जाए, मतलब ट्यूमर वगैरह डेवलप हो जाए, तो भी कंडीशन एराइज हो सकती है। नेक्स्ट वन यहाँ पे भाई जो केमिकल कॉज की बात कर ले तो यहाँ पे जैसे हाइपर विटामिनोसिस ए लिखा हुआ है, यानी कि विटामिन ए का लेवल अगर बच्चे में बढ़ जाता है, एक्सेसिव अमाउंट में हो जाता है विटामिन ए, तो ये कैसे कॉज करेगा Hydrocephalus. तो भाई यहाँ पे एक थ्योरी मानी जाती है कि भाई जो विटामिन ए होता है अगर इसका लेवल बढ़ जाता है ब्लड में तो ये क्या करता है भाई, vitamin A blood brain barrier जो है, ठीक है, ब्लड ब्रेन बैरियर जो है उसकी परमिएबिलिटी को ये बढ़ा देता है। ठीक है, क्या करता है ये ब्लड ब्रेन बैरियर की परमिएबिलिटी को बढ़ा देता है, जिस वजह से CSF का फॉर्मेशन ज़्यादा होने लग जाता है। ठीक है, तो CSF का फॉर्मेशन ज़्यादा होगा तो Hydrocephalus कंडीशन एराइज होगी।
नेक्स्ट वन अब बात कर लेते हैं भाई, नेक्स्ट कॉज है हर्लर सिंड्रोम। जिन बच्चों में हर्लर सिंड्रोम की कंडीशन पाई जाती है उन बच्चों में क्या होता है कि भाई वो एंजाइम्स एब्सेंट होते हैं जो भाई ग्लूकोज का आ, या स्टार्च का जो है ब्रेकडाउन करते हैं, ठीक है। तो अगर ये एंजाइम्स एब्सेंट रहेंगे तो ऐसे बच्चों में क्या होगा कि भाई आ, जो ग्लूकोज है वो एक्सेसिव अमाउंट में जमा होने लग जाएगा। लाइक ब्रेन के अंदर, अगर ब्रेन के अंदर ग्लूकोज जमा होने लग जाएगा एक्सेसिव अमाउंट में ब्रेकडाउन नहीं होने की वजह से, तो वहाँ पे क्या होगा, Hydrocephalus की कंडीशन एराइज होगी ड्यू टू blockage, ठीक है। नेक्स्ट वन यहाँ पे बात कर लेते हैं नेक्स्ट कॉज की, तो वो है डीजनरेटिव एट्रोफी ऑफ ब्रेन। अगर ब्रेन में एट्रोफी होने लग जाए बच्चे के, यानी कि सिकुड़ने लग जाए, न्यूरॉन्स वगैरह कम होने लग जाए, ब्रेन सिकुड़ने लग जाए, तो ऐसी कंडीशन में भी Hydrocephalus हो सकता है, ठीक है। तो ये बात हो गई यहाँ पे Causes की। नेक्स्ट में बात कर लेते हैं अपन इसके Types की। तो भाई Causes के बेसिस पे जो Hydrocephalus है दो टाइप का होता है, कम्युनिकेटिंग एंड नॉन कम्युनिकेटिंग, ठीक है। यहाँ पे दो टाइप का Hydrocephalus होता है, कम्युनिकेटिंग एंड नॉन कम्युनिकेटिंग। नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा, बाकी मैं आपको समझा देता हूँ। Communicating Hydrocephalus का मतलब होता है कि भाई यहाँ पे CSF का सर्कुलेशन तो नॉर्मल है, यानी कि कम्युनिकेशन नॉर्मल है, वेंट्रिकल से सबअरेक्नॉइड स्पेस में नॉर्मल CSF सर्कुलेट हो रहा है, बट यहाँ पे प्रॉब्लम कहाँ आ रही है, CSF के Absorption में प्रॉब्लम आ रही है, यानी कि जो एरेक्नॉइड विलाई है वो CSF को एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है, तो इसको तो क्या बोलेंगे, communicating Hydrocephalus. इसमें क्या हो रहा है कि सर्कुलेशन तो नॉर्मल है बट जो Absorption होना चाहिए एरेक्नॉइड विलाई में वो नहीं हो पा रहा है, इसको बोलेंगे communicating Hydrocephalus. सेकंड वन आता है टाइप नॉन Communicating Hydrocephalus. अब इसमें क्या प्रॉब्लम देखने को मिलती है कि भाई यहाँ पे अब क्या हो गया है, नॉन कम्युनिकेटिंग में जस्ट अपोजिट होगा कि भाई CSF का जो सर्कुलेशन है वो ही ब्लॉक पड़ा है, यानी कि CSF सर्कुलेट नहीं हो रहा है, ठीक है। तो उस वजह से Hydrocephalus कंडीशन एराइज होगी, तो इसको बोलेंगे नॉन कम्युनिकेटिंग और इसको बोलेंगे कम्युनिकेटिंग। कम्युनिकेटिंग में सर्कुलेशन तो नॉर्मल है बट Absorption नहीं हो रहा है। नॉन कम्युनिकेटिंग में क्या हो रहा है, सर्कुलेशन ही ब्लॉक हो गया है, कम्युनिकेशन ही डेवलप नहीं है, ठीक है। तो ये दो तरह के टाइप होते हैं Hydrocephalus के। तो आई होप अभी तक मैंने आपको जो पढ़ा है ये समझ में आ गया होगा। मैं इस वीडियो को, इसका जो नेक्स्ट पोर्शन है उसको नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करूँगा, क्योंकि मुझे एक बंदे का कमेंट आया था कि सर आप थोड़ी वीडियो शॉर्ट बनाया करिए, तो चलिए उसकी मैं बात मान लेता हूँ। तो इसको अपन दो पार्ट में कंटिन्यू करेंगे। नेक्स्ट वन नेक्स्ट वीडियो में अपन इसकी पैथोफिजियोलॉजी, साइन एंड Symptoms और Treatment के बारे में पढ़ेंगे। अगर आपको इस टॉपिक में अभी तक कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लीजिए। Thank you.